Hello students, today we are going to start a new chapter, chapter 11, Profit and Loss. आप पिछली क्लासेस में थोड़ा बहुत इसके बारे में पढ़ चुके हो। देखो, इसके अंदर प्रॉफिट और लॉस पढ़ने से पहले हमें दो चीज़ें पता होनी चाहिए। एक होती है कॉस्ट प्राइस और दूसरी होती है selling price. So cost price क्या होता है? Cost price is the price at which an article is bought. मतलब जिस रेट में, जिस प्राइस पर हम किसी भी आर्टिकल, किसी भी चीज़ को ख़रीद कर लाते हैं, मतलब जितने रुपए में हम उसको ख़रीद कर लाए, वो होती है उसकी कॉस्ट प्राइस। सेकंड है selling price. Selling price, the price at which an article is sold is called its selling price. तो जिस प्राइस में हम ख़रीद के लाए वो तो है उसकी कॉस्ट प्राइस। उसके बाद हमने क्या किया, उसको बेचा है, ठीक है, उसी चीज़ को हमने बेचा है, तो उसको हमने किस रेट पर बेचा है, किस प्राइस पर बेचा है, वो उसकी कहलाती है सेलिंग प्राइस। सपोज़ आप एक पेन खरीद के लाए हो, फाइव रुपीज़ का आप एक पेन खरीद के लाए हो, आपने आपके फ्रेंड को वो पेन दे दिया सिक्स रुपीज़ में, तो आपकी कॉस्ट प्राइस क्या हुई जिस पर आप खरीद के लाए थे, दैट मीन्स फाइव रुपीज़, और आपने बेचा कितने में था, सिक्स रुपीज़ में, तो सिक्स रुपीज़ क्या हो गई आपकी सेलिंग प्राइस। ओके, तो ये है basically cost price and selling price. फिर नेक्स्ट, जैसा कि ये जो चैप्टर का नाम है प्रॉफिट और लॉस। प्रॉफिट कब होता है? जब हमें कोई फ़ायदा हो, और लॉस जब हमें नुकसान हो। अब हम किसी भी चीज़ को ख़रीद रहे, बेच रहे हैं, अगर हमें उसको बेचने में कुछ फ़ायदा होता है तो वो कहलाएगा प्रॉफिट, और अगर उसको बेचने में हमें नुकसान हो रहा है तो वो कहलाएगा लॉस। तो सबसे पहले हम केस देखते हैं प्रॉफिट का। ठीक है, सबसे पहले हम देख रहे हैं प्रॉफिट के बारे में। देखो, प्रॉफिट कब होगा? जब हम लाए तो कम रेट पर थे लेकिन बेच दिया हमने ज़्यादा प्राइस पर, है ना, सस्ते में लाए थे और ज़्यादा में बेच दिया, तो हमें होता है प्रॉफिट, फ़ायदा होता है। तो उस प्रॉफिट के लिए जो कंडीशन है वो क्या होनी चाहिए? प्रॉफिट के लिए जो सेलिंग प्राइस है वो ज़्यादा होनी चाहिए कॉस्ट प्राइस से, तभी तो हमें फ़ायदा होगा। सस्ते में लाकर थोड़ा महंगे में बेच दी, तभी तो हमें फ़ायदा होगा। तो हम प्रॉफिट को कैसे निकाल सकते हैं? प्रॉफिट निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो होता है selling price minus cost price. ठीक है, जब हम सेलिंग प्राइस में से कॉस्ट प्राइस को माइनस कर दें तो हमें क्या मिल जाता है? हमारा प्रॉफिट। ठीक है, यहाँ पे ये चीज़ ध्यान रखनी है। और इसी फार्मूला पे बेस्ड जैसे अगर आपको बोला जाए कि सेलिंग प्राइस बताओ, तो सेलिंग प्राइस भी आप निकाल सकते हो। सेलिंग प्राइस निकालने के लिए क्या करेंगे हम, ये जो कॉस्ट प्राइस है, देखो सेलिंग प्राइस हमें एक तरफ रखना है, आपने जनरली ये चीज़ पढ़ी है। सेलिंग प्राइस एक तरफ रखेंगे तो ये कॉस्ट प्राइस क्या होगा, उस तरफ चला जाएगा इक्वल्स टू के, तो इधर ये माइनस में तो उधर जाके क्या होगा प्लस, तो ये हो जाएगा कॉस्ट प्राइस प्लस प्रॉफिट।
सेलिंग प्राइस निकालने का क्या तरीका है? कॉस्ट प्राइस प्लस प्रॉफिट। अगर हमें कॉस्ट प्राइस निकालनी हो तो क्या होगा? कॉस्ट प्राइस निकालने का फॉर्मूला होता है सेलिंग प्राइस माइनस प्रॉफिट। अगर हम हमारी सेलिंग प्राइस में से प्रॉफिट को माइनस कर दें तो हमें कॉस्ट प्राइस निकल जाएगी। फिर नेक्स्ट फार्मूला जो है वो है प्रॉफिट परसेंट। जब हमें हमारा प्रॉफिट, यहाँ पर ये जो प्रॉफिट निकालने का तरीका था selling price minus cost price, इसके अंदर हमें नंबर में आ जाएगा, है ना। लेकिन जब उसे हमें परसेंटेज में चेंज करना होता है तो आपको सबको पता है परसेंटेज मतलब क्या होता है, उसको हम हंड्रेड में चेंज करते हैं। तो देखो यहाँ पर हम प्रॉफिट परसेंट निकालने का जो फॉर्मूला है वो होगा profit upon cost price into hundred. ये है प्रॉफिट निकालने का, प्रॉफिट परसेंट निकालने का फॉर्मूला। ओके, ये सारी चीज़ें आपको आपकी कॉपी में लिखनी है, जो अभी हम लिख रहे हैं वो आपको आपकी कॉपी में लिखनी है और ये फॉर्मूलाज लर्न भी करने हैं। इन्हीं फॉर्मूला को यूज़ करके आप जो एक्सरसाइज के क्वेश्चन है वो सॉल्व कर पाओगे। तो सबसे पहले फॉर्मूलाज लर्न करने हैं। सो ये तो था प्रॉफिट के बारे में, जब हमें फ़ायदा होता है तब हम कैसे डिफरेंट जो क्वांटिटीज़ है उनको फाइंड आउट कर सकते हैं। नेक्स्ट है लॉस। तो लॉस कब होता है? जब हमारी सेलिंग प्राइस जो है वो कॉस्ट प्राइस से कम हो, मतलब हम खरीद के ज़्यादा में लाए थे और बेचा हमने उससे कम रेट में, तो हमें लॉस होता है, नुकसान होता है। तो लॉस कब होगा? जब सेलिंग प्राइस छोटी हो कॉस्ट प्राइस से, है ना, कॉस्ट प्राइस बड़ी होगी। तो लॉस को फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करेंगे? कॉस्ट प्राइस में से सेलिंग प्राइस को जब माइनस कर देंगे तो हमें लॉस मिल जाएगा। अगर हमें सेलिंग प्राइस माइनस करनी है तो जैसे सेलिंग प्राइस हमें फाइंड आउट करनी तो उसका फॉर्मूला क्या होगा? कॉस्ट प्राइस माइनस लॉस। और अगर कॉस्ट प्राइस फाइंड आउट करनी हो तो उसका फॉर्मूला होगा सेलिंग प्राइस प्लस लॉस। फिर इसका परसेंटेज भी निकालते हैं, लॉस परसेंट। लॉस परसेंट का फॉर्मूला होता है loss upon C P into hundred. देखो एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि जब भी हम प्रॉफिट परसेंट निकाले चाहे लॉस परसेंट निकाले, ये हमेशा किस पर निकल रहा है? सीपी पर ही निकलता है, एसपी पे नहीं निकलता है। जिस प्राइस पे हम खरीद के लाए हैं चीज़ें उसी के ऊपर प्रॉफिट परसेंट और लॉस परसेंट निकाला जाता है। सो, आपको ये फॉर्मूला अभी लर्न करना है, उसके बाद आप इसकी जो एक्सरसाइज है वो करना स्टार्ट करोगे। So very first question is fill in the blanks in the following table. यहाँ पर हमें कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस गिवन है, हमें बताना है प्रॉफिट या लॉस क्या होता है, उनमें प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है, और जो प्रॉफिट या लॉस हो रहा है फिर उसका हमें परसेंटेज भी निकालना है। तो देखो फर्स्ट केस देखो, फर्स्ट केस में कॉस्ट प्राइस सीपी है हमारी टू थाउजेंड और एसपी कितनी है टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ओके, तो अब हमें यहाँ पे क्या निकालेंगे? देखो कॉस्ट प्राइस ज़्यादा है या सेलिंग प्राइस ज़्यादा है? सेलिंग प्राइस ज़्यादा है कॉस्ट प्राइस से। It means क्या होगा इसको? फर्स्ट केस में प्रॉफिट होगा। यहाँ पर लिख लेंगे अपन क्या हो रहा है? प्रॉफिट हो रहा है। और प्रॉफिट निकालने का फॉर्मूला क्या होता है? S P minus C P अब एस पी कितना है हमारा? एस पी है टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड और इसके अंदर से सी पी माइनस कर देंगे। सी पी कितना है? टू थाउजेंड तो कितना बचेगा? टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड में से टू थाउजेंड जब माइनस करेंगे तो बचेगा फाइव हंड्रेड। इसका मतलब प्रॉफिट कितना हुआ है? प्रॉफिट हुआ है फाइव हंड्रेड रुपीज़ का। तो यहाँ हम लिख लेंगे रुपीज़ फाइव हंड्रेड। अब हमें क्या निकालना है? प्रॉफिट परसेंट निकालना है। प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला भी आपको पता है, लर्न किया है ना आपने। प्रॉफिट परसेंट का जो फॉर्मूला होता है वो होता है profit upon C P into hundred. तो हमारा यहाँ प्रॉफिट कितना था? प्रॉफिट है रुपीज़ फाइव हंड्रेड, नीचे डिवाइड में आ जाएगा अपॉन सी पी कितना है टू थाउजेंड इंटू हंड्रेड। इसको सॉल्व करोगे, ज़ीरो से ज़ीरो, इस ज़ीरो से ये ज़ीरो कैंसिल, ये से ये कैंसिल हो जाएगा। फिर टू वन ज़ा टू एंड टू के टेबल में फिफ्टी कब आएगा? ट्वेंटी फाइव टाइम्स। तो परसेंटेज कितना हो जाएगा? ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे प्रॉफिट परसेंट कितना है? Twenty five percent. Okay, समझ आया आपको ये चीज़? जस्ट फॉर्मूला पे बेस्ड है, फॉर्मूला अगर लर्न होंगे तो ही ये क्वेश्चन आप अच्छे से सॉल्व कर पाओगे। अब देखो इसका सेकंड पार्ट देखते हैं। सेकंड पार्ट के अंदर हमें क्या गिवन है? कॉस्ट प्राइस एट थाउजेंड और सेलिंग प्राइस सिक्स थाउजेंड है। अब यहाँ पर क्या चीज़ ज़्यादा है? कॉस्ट प्राइस ज़्यादा है और सेलिंग प्राइस कम है। It means इसको क्या होगा? लॉस होगा। और लॉस का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है? C P minus S P. हमारा देखो अब C P minus S P करेंगे मतलब एट थाउजेंड में से सिक्स थाउजेंड को हमें माइनस करना है। So eight thousand minus six thousand, इसको माइनस करेंगे तो कितना बचेगा? Two thousand. It means loss कितने रुपए का हुआ है? टू थाउजेंड रुपीज़ का लॉस हुआ है। अब इसका परसेंटेज फाइंड आउट करना है तो लॉस परसेंट का फॉर्मूला क्या होता है? सेम प्रॉफिट जैसा ही, लेकिन उसकी जगह पर हम क्या लिख लेते हैं? लॉस लिख लेते हैं। Loss upon C P into hundred. तो लॉस यहाँ पे हो रहा है टू थाउजेंड रुपीज़ का। सी पी कितना है हमारा? सी पी is eight thousand और ये हो जाएगा इंटू हंड्रेड। इसको सॉल्व करोगे दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल हो गए, यहाँ पे ज़ीरो से ये कैंसिल हो गया। फिर इसको वापस सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव टाइम्स। तो यहाँ पे भी आंसर हमारा क्या आएगा? Twenty five percent.
तो यहाँ पे लिख लेंगे ट्वेंटी फाइव परसेंट। अब थर्ड वाला करते हैं इसका, थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट में हमें कॉस्ट प्राइस कितना गिवन है? सिक्स थाउजेंड और सेलिंग प्राइस कितना है? फाइव थाउजेंड वन हंड्रेड। तो यहाँ पर सेलिंग प्राइस ज़्यादा है कॉस्ट प्राइस से, it means क्या होगा, लॉस या प्रॉफिट? अगेन लॉस ही होगा, है ना। तो लॉस का फॉर्मूला क्या होता है? C P minus S P. Find out करेंगे हम। देखो सी पी कितना गिवन है हमें, सिक्स थाउजेंड, इसके अंदर से हम माइनस कर देंगे एस पी जो कि है फाइव थाउजेंड वन हंड्रेड। जब इसको माइनस कर देंगे तो कितना आएगा, नाइन हंड्रेड। तो हमारा लॉस कितने रुपए का हुआ है, नाइन हंड्रेड रुपीज़ का लॉस हुआ है। अब इसका भी परसेंटेज निकालेंगे, वही again we are applying the same formula, loss percent का जो फॉर्मूला है क्या होता है, loss upon C P into hundred. तो लॉस कितने का हो रहा है यहाँ, नाइन हंड्रेड का। सी पी हमारा कितना है, cost price is six thousand और इंटू हंड्रेड। जब इसको आप सॉल्व करोगे, जब इसको सॉल्व करोगे तो आंसर क्या आएगा, फिफ्टीन। तो यहाँ पे जो लॉस का परसेंट है वो है फिफ्टीन परसेंट। ओके, इसका जो फोर्थ पार्ट है वो भी आपको ऐसे ही सॉल्व करना है सेम तरीके से। होमवर्क है, you have to do it yourself. Question number two, Sonu bought an old bicycle for rupees five hundred seventy five and sold it to his friend Rohit at rupees six hundred fifty five. Find that Sonu get how much profit. Sonu ने बॉट मतलब लाया खरीद के पुरानी साइकिल कितने रुपए में, इतने रुपए में। तो ये क्या हो गई इसकी कॉस्ट प्राइस। Then उसने उसको सोल्ड किया है उसके फ्रेंड रोहित को इस प्राइस में, तो इस प्राइस पर उसने उसको बेचा है, तो ये हो गई सेलिंग प्राइस। अब हमें फाइंड आउट करना है कि उसको कितने रुपए का प्रॉफिट हुआ है। देखो हमें जो जो गिवन है पहले हम वो लिख लेंगे। हमें कॉस्ट प्राइस गिवन है जो कि है rupees five hundred seventy five. Then हमें गिवन है सेलिंग प्राइस जो कि है rupees six hundred fifty five. अब यहाँ पर हमें क्वेश्चन में डायरेक्ट गिवन है कि उसको क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। अगर नहीं भी गिवन होता तो हम फाइंड आउट कर सकते थे, क्योंकि यहाँ पर क्या है, सेलिंग प्राइस ज़्यादा है कॉस्ट प्राइस से। तो जब सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस से ज़्यादा होती है तो प्रॉफिट ही होता है। अब प्रॉफिट निकालने का क्या फॉर्मूला है, profit is equals to S P minus C P. S P है हमारा सिक्स हंड्रेड फिफ्टी फाइव, इसके अंदर से हम माइनस कर देंगे rupees five hundred seventy five, तो कितना बचेगा, जब हम इसको माइनस करेंगे तो बचेगा एट्टी। It means उसको प्रॉफिट कितने रुपए का हुआ है, एट्टी रुपीज़ का प्रॉफिट हुआ है। आप यहाँ पे लिख भी सकते हो, Sonu gets Rupees eighty as profit. Sonu को एट्टी रुपये का फ़ायदा हुआ है। Now next question number three, Vivek buys an electronic watch for rupees two thousand five hundred seventy and money spent on the repair rupees fifty. Then he sold that watch at rupees two thousand two hundred fifty. Find his loss on watch. यहाँ पर हमें क्या गिवन है देखो, विवेक जो है वो एक घड़ी खरीद के लाया है इतने रुपए में, और वो पुरानी घड़ी खरीद के लाया है इसलिए उसको उसकी रिपेयर भी कराना पड़ा, उसको सही भी करवाना पड़ा, तो पचास रुपये उसको और एक्स्ट्रा लग गए। फिर उसने उस घड़ी को इस रेट पर बेच दिया। अब हमें फाइंड आउट करना है कि उसको कितना लॉस हुआ है। देखो ये इस प्राइस पर तो उसने बेचा, तो ये तो क्या हो गई हमारी सेलिंग प्राइस, ये है हमारी कॉस्ट प्राइस। लेकिन ये जो रिपेयर का खर्चा उसने किया है ये किसमें जुड़ेगा, कॉस्ट प्राइस में या सेलिंग प्राइस में? ये तो उसने जब खरीदी तब किया है, तो ये किसमें जुड़ेगा, कॉस्ट प्राइस में जुड़ेगा। तो यहाँ पर हमारी जो कॉस्ट प्राइस है वो क्या हो जाएगी, टू फाइव सेवन ज़ीरो, और साथ में जो रिपेयर का खर्चा है वो भी इसी कॉस्ट प्राइस में ऐड होगा। तो टोटल कॉस्ट प्राइस हो जाएगी two thousand six hundred twenty. Okay, next क्या गिवन है हमें, सेलिंग प्राइस गिवन है जो कि है टू थाउजेंड टू हंड्रेड फिफ्टी। अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, लॉस फाइंड आउट करना है, क्वेश्चन में गिवन है। लॉस का फॉर्मूला क्या होता है, C P minus S P. तो सी पी क्या है हमारा, सी पी है टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी, इसके अंदर से हम माइनस कर देंगे हमारा S P two thousand two hundred fifty, तो कितना बचेगा, ये बचेगा थ्री हंड्रेड सेवेंटी रुपीज़। मतलब उसको कितने रुपए का नुकसान हुआ उस घड़ी पे, थ्री हंड्रेड सेवेंटी रुपीज़ का उसको लॉस हुआ है। तो हम यहाँ लिख लेंगे Vivek had loss of rupees three seventy on watch, उस घड़ी पे उसको इतने रुपए का नुकसान हुआ है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, वो आपको सेल्फ करना है, वो होमवर्क है।